Hello dear student, welcome back to Brainstorm the daily challenge series. My dear, ये क्वेश्चन आपको लास्ट वीडियो में मिल गया होगा। आई होप आप सबने इसे अटेम्प्ट किया होगा। तो चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करके देखते हैं क्या आता है हमारा आंसर। क्वेश्चन क्या था हमारे पास? A chain with length L and mass density sigma is held in the position as shown in figure with one end attached to a support. एक चेन है हमारे पास जो कि हमने पकड़ रखा है और दूसरा एंड जो चेन का है वो सपोर्ट से कनेक्टेड है। आगे क्या बोला गया है? Assume that only negligible length of the chain starts out the support. यहाँ जो लेंथ दिख रहा है नीचे की तरफ उसको हम लोग नेग्लेक्ट कर देंगे। The chain is released, अब हमने चेन को छोड़ दिया है। Find the force that supports applies to the chain as a function of time. तो जैसे जैसे चैन नीचे आएगा इस सपोर्ट के कारण चैन पे फोर्स लगेगा, तो ये फोर्स हमें फाइंड करना है as a function of time. तो फाइंड करते हैं। मान लिया किसी टाइम टी पे चैन कितना नीचे आ जाएगा, एक्स। तो यहाँ पे हम लोग मान लेते हैं कि ये एक्स डिस्टेंस नीचे आ गया चैन किसी टाइम टी पे। तो चैन कैसा दिखेगा, कुछ इस तरीके से दिखेगा। और यहाँ पे क्या लगेगा, एक supportive force which is equal to F S. ठीक है, ये एक्स क्या होगा, हाफ जी टी स्क्वायर। ये एक्स डिस्टेंस नीचे आया तो अब चैन का वेलोसिटी क्या होगा, चैन का वेलोसिटी होगा यहाँ पे जी टी। ये क्लियर है यहाँ पे, ठीक है। तो चैन तो आया है अभी एक्स डिस्टेंस नीचे, तो क्या कंप्लीट लेंथ अभी रेस्ट पे आ जाएगा? नहीं, इसका हाफ लेंथ ही रेस्ट पे आएगा। वो कैसे? ये जो है ये है कंप्लीट लेंथ यहाँ से लेकर यहाँ तक, वो है एक्स, लेकिन इसका हाफ लेंथ जो है उसको हम लोग एस मान लेते हैं which is equals to x by two, वो रेस्ट पे आ गया है। वो क्या होगा यहाँ पे, यहाँ पे हो जाएगा g T square divided by four. ये जो लेंथ है वो रेस्ट पे आ गया है। इसके कारण फोर्स लग रहा होगा, डाउनवर्ड फोर्स क्या लगेगा यहाँ पे, उसको हम लोग मान लेते हैं F W which is equals to what, यहाँ पे आ जाएगा सिग्मा एस जी। ये रेस्ट पे है जो चैन, उसके कारण फोर्स लग रहा होगा। लेकिन जो अभी चैन मोशन में है, जिसके पास अभी वेलोसिटी है, वो नेक्स्ट इंस्टेंट पे रेस्ट पे आ जाएगा, यानी कि इसका मोमेंटम चेंज हो रहा है, उसके कारण भी फोर्स आएगा नीचे की तरफ ही, क्या आ जाएगा, उसको हम लोग एफ पी बोल देते हैं, force due to rate of change of momentum. तो वो कैसे फाइंड करेंगे हम लोग, चलिए फाइंड करते हैं। मान लिया कि डी टी टाइम में, डी टी टाइम में फर्दर चैन जो है डी एक्स डिस्टेंस नीचे आता है, तो यहाँ पे हम लोग बना लेते हैं कि चैन यहाँ से यहाँ आया हुआ था और ये डी टी टाइम में डी एक्स डिस्टेंस और नीचे आ जाता है, ठीक है। तो डी टी टाइम में डी एक्स डिस्टेंस नीचे आएगा तो वो कितना नीचे आ जाएगा, चैन के पास अभी भी वेलोसिटी we ही है और टाइम कितना लग रहा है उसके पास डी टी, यानी कि ये इतना डिस्टेंस और नीचे आ गया। तो क्या ये कंप्लीट डिस्टेंस अभी रेस्ट पे आ गया है? नहीं, इसका आधा जो डिस्टेंस है वो रेस्ट पे आया है। यानी कि हम लोग बोल सकते हैं कि ये जो डिस्टेंस रेस्ट पे आया है उसको हमने बोल दिया यहाँ पे डी एस।
which is equals to d x by two. ये क्लियर है? तो यहाँ पे हम लोग बोल सकते हैं कि जो डी एस डिस्टेंस है वो है डी एक्स बाई टू, और ये डी एस डिस्टेंस का जो मास है डी एम वो क्या होगा यहाँ पे सिग्मा डी एस, और सिग्मा डी एस का वैल्यू क्या आ जाएगा यहाँ से सिग्मा d x by two, और डी एक्स का वैल्यू हम लोग ऊपर कैलकुलेट कर लिया है, वो क्या यहाँ से क्या आ जाएगा sigma v d t divided by two. ये आ गया हमारा उस एलिमेंट का मास जो अभी रेस्ट पे आने वाला है। तो हमें मोमेंटम कैलकुलेट करना पड़ेगा उस डी एम मास का, तो वो क्या आ जाएगा हमारे पास d m into v. D M का वैल्यू हमने कैलकुलेट कर रखा है यहाँ पे, तो क्या हो जाएगा यहाँ से sigma v square d t divided by two. तो ये जो है इसका चेंज क्या आएगा यहाँ पे d p divided by d t, तो वो हम लोग बोल सकते हैं यहाँ से sigma v square divided by two. और वी एस वी का जो वैल्यू है हम लोगों ने कैलकुलेट कर लिया है यहाँ पे, वो क्या है जी टी, तो वी का वैल्यू अगर हम लोग पुट कर दे तो क्या आ जाएगा यहाँ से sigma g square t square divided by two. यही तो किसके कारण है, force due to rate of change of momentum F P, यहाँ पे जो हमने बताया था। तो हम लोग बोल सकते हैं जो सपोर्टिव फोर्स लगेगा F S which is equal to F W plus F P. यहाँ तक समझ में आ गया। तो हमने यहाँ पे वैल्यू निकाल लिया है एफ डब्ल्यू का, वो क्या है sigma S g plus sigma g square t square divided by two. यहाँ एस का वैल्यू हम लोग पुट कर देंगे तो क्या आ जाएगा हमारे पास सिग्मा, एस का वैल्यू क्या था हमारे पास, हाँ g t square divided by four into g plus sigma g square t square divided by two. इसको जब हम लोग सॉल्व करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा three by four sigma g square t square, यानी कि जो फोर्स है as a function of time हमारे पास आंसर आ गया। आई होप आप सबको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। अब आपके पास आ रहा है आपका नेक्स्ट Brainstorm क्वेश्चन, उसको आप लोग अटेम्प्ट कीजिए और जो आंसर आएगा कमेंट सेक्शन में बताइए। Thank you.